नार्नोल विदानसभा से तीसरी बार एडियो यानि की ओम प्रकाश यदव जीतेंगे या राव नरेंदर सिंग्ग तीसरी बार एडियो खुला में मेरे को देश का बवी से दिखाई दे रहा है हर्याना के नार्नोल में इस समय हम नया बाजार में खड़े हैं यहां पे कुछ जो दुकानदार हैं उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे किया कुछ उनकारुजान है बाइसाब पास तारिक को वोटिंग है ना और दस बार कॉंगरेस देख चुके हैं दस बार बीजेपी देख चुके हैं तो इस बार आपको क्या लग रहा है क्या मोहल और नारनोल की अगर हम विशेशतोर पर बात करें तो जैसे कई लोगों से हमारी सुबह भी बात हुई है उन में से सब बोल रहे हैं कि जनता यहां की शायद बदलाव देखना चारी है यह शुरू शुरू बे था पर अब वापिस माहोल बदल गया है कि जनता ने जो पुराणा जो हमारा केंडिट बार ओंपरकाश यादव है उसकी सराफ़त के इसको वोट मिल रहे हैं काम तो समय तो लगता है कि दस सत्तर साल का बिगड़ावा काम है काम हो भी रहा है पर दिखने रहा है पर तो लोग हर एक आदमी चाहता है आज ही काम हो काम तो होगा पर टैम लगेगा कि उम्परकाश यादव जी को तीसरी बार मतलब मिल सकती है मिल सकते लिए मिल गई समझिया कि जो चीज रुजान जैसे कि अब सेनी समाज ने जो पूरा सिहोग दिया है उसकी उसका रुजान चारपांदी से काफी मार्केट में आया है और पबलिक बोलने में लग गई है उसकी विज़े से बैयार में हर एक आदमी एक को देखकर दूसरा बदलता है और वह बदला अगले पांस तरीका आपको दिख जाएगा अगर टूटल हर्याणा की बात कर लें परसंटेज वाइस तो क्या लगता है आपको क्या हो सकता है परसंटेज वाइस कॉंग्रेस भा वाजबागी तो उसके साफ से हर्याणा में ज्यादा काम होगा मैं तो यह समझता हूं कि अकर कॉंगर्स को जिता दें तो पैसा नहीं आएगा यह कुछ भी काम होने सब्सक्राइब नहीं है तो जनता को तुम्हें सोचता हैं तो जान काम जल्दी जल्दी आएंगे उत्तर सब्सक्राइब ना कुछ जाती बाती का यहां पर सर्फ पार्टी के साफ से लड़ाई हो रही है तो यह कुछ खुद्रा दुकांदार है इनका साफ तो पर कहना है कि जाती है फैक्टर यहां पर नहीं दिख रहा अलागि शुरुवात में परसेप्शन कुछ और था लेकिन इस समय परसेप्शन बदला है और तीसरी बार नारनौल विधान सभा के अगर हम बात कर ले तो ओम प्रकाश यादव्याने के एडियो साब की हवा चलती हुई दिखाए दे रही है